आपके घर में भी अगर खाली बोतल है और सांचा नहीं है तो इस तरीके के अनोखे और जुगाड़ मेथड से आलू भुजिया बनाइए, बिल्कुल मार्केट की तरह बनेंगे, कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि आपने इस तरीके से आलू भुजिया बनाए हैं, बहुत टेस्टी बनेंगे। तो hello friends, welcome back to my channel Rashmi's food corner. कैसे हैं आप सब? आज हम बनाएंगे आलू भुजिया और वो भी बहुत ही अनोखे तरीके से, तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। यहाँ पर मैंने तीन आलू लिए हैं, इनको उबाल लिया था, मीडियम साइज के आलू हैं और उबाल के ठंडा कर लिया था। तो आलू भुजिया बनाने के लिए अगर ठंडे किए हुए आलू रहेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, उसमें आलू का टेस्ट ज़्यादा आएगा भुजिया में। और अगर आप बिल्कुल गर्मा गर्म आलूओं को भुजिया से बनाने में यूज़ करेंगे तो क्या होगा कि उसमें बेसन ज़्यादा लगेगा, तो आलूओं का टेस्ट कम हो जाएगा। तो ये मैंने उबाल के ठंडे कर लिए थे और छील लिया है इनको। इसके बाद एक बारीक ग्रेटर से इसको हम ग्रेट कर लेंगे ताकि आलू के बिल्कुल कोई भी पीसेस ना आए, बिल्कुल महीन आलू हो जाए। अब आज देखिए बिल्कुल अनोखे तरीके से हम इसको बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने एक ये जो पानी की बॉटल होती है छोटी-छोटी सी आती है, उसको ले लिया है। कोई भी आप इस तरीके की कोल्ड ड्रिंक की भी छोटी वाली बॉटल को ले सकते हैं और इसके ढक्कन को हम इस्तेमाल करेंगे। तो ये ढक्कन मैंने ले लिया है और इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे, तो ये देखिए गैस को मैंने जला लिया है और इस तरह का जो सेफ्टी पिन होता है, ये देखिए सभी के घरों में होता है, इसको हम यूज़ करेंगे आज इसमें छेद करने के लिए। इसको हल्का सा हम गर्म कर लेंगे। ये देखिए बहुत केयरफुली करिएगा, लेकिन इसको मैंने हल्का सा गर्म कर लिया है और उसके बाद इसमें इस तरीके से बहुत आसानी से छेद हो जाता है। और मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए इसको गर्म कर लीजिए। ये देखिए इसको इस तरीके से थोड़ा सा आप चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके के छेद हो चुके हैं। ये बिल्कुल बढ़िया जैसे जाली होती है हमारी सेव बनाने वाली सांचे के साथ में, उसी तरीके के छेद बन गए हैं। जितने मोटे आप सेव निकालना चाहते हैं उतने मोटे छेद कर सकते हैं। और साथ में ये बॉटल तो है ही है, बस इसमें ढक्कन लगा लेंगे हम और ये हमारा D i y सांचा बनकर तैयार हो चुका है सेव बनाने का। और इससे अब हम सेव बनाएंगे। जब तक हम सेव की तैयारी करेंगे तब तक इस कढ़ाई में मैंने तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। तो अब देखिए आलूओं को मैंने किस लिया है अच्छे तरीके से बारीक ग्रेटर से। और यहाँ पर अब हम लेंगे बेसन। ये एक कप बेसन मैंने लिया है। इसको हम छान लेंगे क्योंकि हमको क्या है कि बारीक छेद में से इसको बाहर निकालना है, इसलिए हम इसको छान लेंगे। और साथ ही साथ में इसमें जो भी चीज़ें हमको ऐड करनी है हम ऐड करते चले जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले नमक स्वादानुसार ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है। तीखी लाल मिर्च भी आधा चम्मच ऐड कर रही हूँ, ये अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं।
और आधा चम्मच मैं यहाँ पर अजवाइन पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो साबुत अजवाइन नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि क्या होगा कि वो छेद में से नहीं निकल पाएगी अजवाइन, तो हमको सेव बनाने में मुश्किल होगी, इसलिए मैंने पाउडर ऐड किया है। बाकी मैं कोई मसाला इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि इससे आलू का फ्लेवर दब जाएगा, इसलिए इसमें कम से कम हम मसाले ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से छान लेंगे। तो छानने से क्या होता है कि बेसन में अगर कोई गुठली वगैरह है या कोई दाने हैं तो वो हमको सेव बनाते समय परेशान नहीं करते, सांचे में से आसानी से निकल जाता है बेसन। इसको हम अच्छे से छान लेंगे। तो ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से छान लिया। अब जितना भी ये हिस्सा बचा है इसको हम बाहर निकाल लेंगे। और अब ये हमारा मिश्रण बनके तैयार हो चुका है आलू और बेसन का। अब इसके आगे का काम हम चम्मच से नहीं करेंगे, हाथ से ही करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक पेस्ट जैसा बनाएंगे। बहुत ज़्यादा पानी एक साथ नहीं ऐड करिएगा। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं दोस्तों ये आलू के सेव। अब ये देखिए एक पेस्ट बन गया है। अब नॉर्मल सांचे से अगर हम सेव बना रहे होते हैं तो इतनी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, पर चूंकि हम इस बॉटल से बना रहे हैं तो अगर इतना गाढ़ा मिश्रण हम इसमें भरेंगे ना तो वो हम दबाते रह जाएंगे इसको, लेकिन मिश्रण छेद में से बाहर नहीं निकल के आएगा। इसलिए इसको थोड़ा सा हम पतला करेंगे। तो लगभग दो से तीन चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है एक साथ पानी, दो से तीन चम्मच डाल के इसको थोड़ा सा हम मिश्रण को पतला कर लेंगे ताकि वो बॉटल में से निकल सके। तो ये देखिए हमने इतना पानी इसमें डालना है। मैंने दो चम्मच और पानी डाला था ताकि ये हाथ आसानी से घूम सके, ये बेसन में हाथ आसानी से घूम सके। और हमारे जो सेव है बहुत अच्छे खस्ता बने। तो हमने जो तेल गर्म होने के लिए चढ़ाया था उसमें से लगभग दो से तीन टेबलस्पून तेल इसमें हम डाल देंगे, जिससे कि बहुत ही बढ़िया खस्ता सेव बनकर तैयार होंगे। तो अभी एकदम से मिक्स नहीं करेंगे हम। ये देखिए इस तेल को भी हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए ये इस तरीके का मिश्रण बनना चाहिए जिससे कि आसानी से बॉटल में से निकल सके। और अब इस कंसिस्टेंसी का इस बॉटल में डालना बहुत मुश्किल है, चाहे आप फनल भी लगा लेंगे, कीप लगा लेंगे, लेकिन उसके बाद भी ये गाढ़ा है, बहुत लिक्विड ही नहीं है, इसलिए इसमें भरना बहुत मुश्किल है। तो हमने क्या करना है, यहाँ पर ये मैंने एक पाइपिंग बैग लिया है, ये तो रेडीमेड है, आप चाहे तो नमक की थैली और या फिर तेल की जो थैली होती है, पॉलीथीन होता है, उसको यूज़ कर सकते हैं। ये नहीं है, अगर ये है पाइपिंग बैग है तब तो बहुत ही आसान काम हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसमें पहले डाल देंगे, इस मिश्रण को हम इसमें डालेंगे।
तो आपको मैं फिर से बता दूं कि अगर पाइपिंग बैग आपके पास में नहीं है तो परेशान ना होइएगा, आपके घर में या सभी के घरों में नमक की थैली या तेल का पैकेट तो होता ही है, उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस मिश्रण को बॉटल में भरने के लिए। तो ये देखिए, इसको पाइपिंग बैग में मैंने भर लिया है और अब इसके दूसरे एंड को हम कैंची से कट कर लेंगे। पर ध्यान रखिएगा इसको सीधा ही रखिएगा वरना ये मिश्रण गिर सकता है। और इसको हम बॉटल में इस तरीके से डाल देंगे। बहुत ही आसान है, इस तरीके से फटाफट से मिश्रण ट्रांसफ़र हो जाता है। पर अगर हम कीप का या फनल का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत मुश्किल होती है क्योंकि मिश्रण उसके हिसाब से गाढ़ा है। और ये देखिए फटाफट से मैंने मिश्रण को बॉटल में डाल लिया है और ये हमारा D i y सांचा बनकर तैयार हो चुका है सेव बनाने के लिए। और चलिए अब फटाफट से सेव बनाने की प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पर तेल भी गर्म हो चुका है जो हमने पहले ही रख दिया था और अब इससे ये देखिए बहुत आसानी से सेव निकाले जा सकते हैं। अब चूंकि हम सांचे से नहीं बना रहे हैं, मिश्रण थोड़ा सा पतला है तो ये बिल्कुल लच्छों में नहीं बनेगा जो नॉर्मल सांचे से बनता है, टूट टूट के सेव बनेंगे, लेकिन सेव तो बनेंगे, बहुत टेस्टी भी बनेंगे। अब सीखने में भी इसको 3 से 4 मिनट लगेंगे, नॉर्मल सांचे से बनाने में 2 से 3 मिनट लगते हैं। तो ये देखिए 4 से 5 मिनट मैंने इसको सेक लिया है, बढ़िया से सेक चुके हैं, इनको बाहर निकाल लेंगे। तो चूंकि मिश्रण इसका पतला रहता है इसलिए इसको सेकने में भी टाइम लगता है। और इसी तरीके से दूसरा बैच भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए बहुत ही आसान तरीका है, पर मैं आपको एक ऑनेस्ट रिव्यू देती हूँ कि अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में सेव बनाने हैं तो बिल्कुल सांचे का ही इस्तेमाल कीजिए, पर अगर थोड़ी क्वांटिटी में आप सेव बना रहे हैं तो इस तरीके से बना सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं बन सकते हैं और इसमें थोड़ा सा मटेरियल भी वेस्ट होता है क्योंकि बॉटल में जो साइड साइड में लगा रह जाता है उसको हम नहीं निकाल पाते हैं। तो ये मैंने बिल्कुल ऑनेस्ट रिव्यू देने की कोशिश की है दोस्तों। पर हाँ, अगर आप सीखने के लिए या फिर वैसे ही थोड़े कम सेव बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी सेव बनकर तैयार होंगे। तो आज की ये D I Y aalu bhujiya बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ में अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं मेरी एक अगली और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।